अंग्रेजी इतिहासकारों ने भी माना है औरंगजेब ने विश्वनाथ मंदिर तोड़कर मस्जिद बनाया है। सनातनियों के दिल में बसने वाली gyanvapi पर जीत हिंदुओं की होगी। साढ़े तीन सौ सालों से लड़ाई लड़ रहा है एक एक सनातनी, आखिर कब होगा gyanvapi पर फैसला? हिंदुओं के पक्ष में सारे सबूत, सारे सर्वे। ई वी हेवेल से लेकर एडविन ग्रेव्स तक अंग्रेजी इतिहासकारों ने अपनी पुस्तक में gyanvapi में विश्वनाथ मंदिर होने का किया है दावा। जान लीजिए क्या है सच्चाई। gyanvapi सनातन लोगों के दिलों पर अंकित एक ऐसा शब्द है जिसकी महिमा का वर्णन न केवल सनातन ग्रंथों में बल्कि कई प्रतिष्ठित अंग्रेजी इतिहासकार द्वारा काशी पर किए गए शोध कार्यों और उनकी पुस्तकों से की गई इसकी पुष्टि होती है। दैवीय ग्रंथों और आध्यात्मिक खोज की कहानियों से भरे सनातन ग्रंथों में अक्सर gyanvapi को एक महत्वपूर्ण तीर्थ स्थल में रूप में उत्कृत किया गया है और इसी तरह वाराणसी का अध्ययन करने वाले अंग्रेजी इतिहासकार भी इन ग्रंथों से सहमति जताते हैं। ई बी हेवेल और एडविन ग्रीव्स जैसे लेखकों ने ब्राह्मण के कुएं के किनारे बैठकर तीर्थयात्रियों को पानी पिलाने का आकर्षण विवरण प्रस्तुत किया है। gyanvapi का उल्लेख सनातन ग्रंथों में भी मिलता है। स्कंद पुराण के काशी खंड में कहा गया है कि gyanvapi का निर्माण स्वयं भगवान शिव ने किया था। लिंग पुराण में छह प्रमुख वापियों यानी कुओं का जिक्र है। पहली वापी ज्येष्ठी वापी और दूसरी वापी gyanvapi, और इसे gyanvapi नाम दिया गया क्योंकि ये भगवान शिव के आशीर्वाद से बनाई गई थी और इसका पानी पीने से भक्त प्रबुद्ध हो जाते थे और सभी प्रकार का ज्ञान प्राप्त करते थे। तीसरी व्यापी का नाम करकोटक वापी है जो नाग कुआं के नाम से प्रसिद्ध है। चौथी व्यापी का नाम भद्रवापी है और पांचवी व्यापी शंखचूड़ वापी और छठवीं वापी सिद्ध वापी के नाम से जाना जाता है। ई वी हेवेल ने अपनी पुस्तक में बनारस the secret city में gyanvapi की उत्पत्ति के संबंध में दो सिद्धांतों का जिक्र किया है। उनके अनुसार इस कुएं से जुड़ी किंवदंती यह है कि एक समय की बात है जब बनारस सूखे में पीड़ित था। बारह वर्षों तक बारिश नहीं हुई थी, जिसकी वजह से नगर की भयंकर दुर्दशा हो गई थी। अंततः एक ऋषि जो महान हिंदू संतों में से एक थे, शिव का त्रिशूल पकड़कर उसे इसी स्थान पर धरती में गाड़ दिया। तुरंत पानी का एक झरना फूट पड़ा जो पूरे शहर की परेशानी दूर करने के लिए पर्याप्त था। चमत्कार के बारे में सुनकर शिव ने कुएं में अपना निवास स्थान बना लिया और आज भी वही है। एक और किंवदंती है और अधिक ऐतिहासिक आधार के साथ कहती है कि जब विश्वेश्वर के पुराने मंदिर को औरंगजेब ने नष्ट कर दिया था तो एक पुजारी ने मूर्ति ले ली थी और उस कुएं में फेंक दिया। दोनों अंग्रेजी लेखकों ने उस ब्राह्मण का अच्छे से विवरण किया है जो कुएं के पास बैठकर तीर्थयात्रियों को पानी देता है। दोनों लेखकों ने अन्य छोटे मंदिरों और गणेश की बड़ी आकृतियों के बारे में भी लिखा है। एडविन ग्रीव्स अपनी पुस्तक काशी the city illustrious में लिखते हैं कि gyanvapi एक ढालनदार पगडंडी वाली गली से उतरते हुए पहली इमारत है जो नजर आती है, वो औरंगजेब की मस्जिद है जो मुस्लिम द्वारा ध्वस्त किए गए विश्वनाथ के पुराने मंदिर की जगह बनाई गई है। ये एक अच्छी इबारत है।